Hey guys, इस वीडियो में बात करने वाले हैं upcoming Redmi Note 10 Pro 5G के बारे में। जी हाँ, अगर आप लोगों के मन में डाउट है कि Redmi Note 10 Pro India के अंदर लॉन्च हुआ है तो वो 4G variant launch हुआ है, पर इंडिया के अंदर अभी रिसेंट में Redmi Note 10 Pro 5G भी लॉन्च होने वाला है। मतलब यार इस फ़ोन के बारे में बहुत सारे ऑफिशियल अपडेट्स हैं। अब ये स्मार्टफोन ना चाइना के अंदर ऑफिशियली लॉन्च हो चुका है। बहुत सारे न्यू स्पेक्स भी इस फ़ोन के अंदर एड ऑन किए गए हैं, जैसे कि इस फ़ोन के अंदर 5G chip देखने को मिलेगा जो बहुत ही अमेजिंग होने वाला है। प्लस इस फ़ोन का प्राइसिंग, क्योंकि आप लोगों को बहुत ही कम प्राइस पॉइंट पे Redmi Note 10 Pro 5G smartphone India के अंदर देखने को मिलने वाला है। और प्लस यहाँ पे हम लोगों को डिज़ाइन में भी बहुत ज़्यादा चेंज देखने को मिलेगा, क्योंकि रियर में न्यू हम लोगों को कैमरा सेटअप्स देखने को मिल रहा है। मतलब यहाँ पे ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा जो बहुत ही अमेजिंग है। प्लस और भी बहुत सारे एड ऑन फीचर्स देखने को मिलेगा। अब ये स्मार्टफोन ना बहुत ही अच्छे प्राइस पॉइंट पे लॉन्च होने वाला है इंडिया के अंदर। तो अगर आप लोग भी जानना चाहते हो upcoming Redmi Note 10 Pro 5G के बारे में जो इंडिया के अंदर अभी रिसेंट में लॉन्च होने वाला है, तो आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए। Without any further ado let's jump into the video. Start करते हैं Redmi Note 10 Pro 5G के ना परफॉर्मेंस से। अब यहाँ पे ना हम लोगों को 5G के लिए इस फोन के अंदर Qualcomm Snapdragon का चिपसेट देखने को नहीं मिल रहा। मतलब यहाँ पे हम लोगों को बजट में ही MediaTek का Dimensity 1100 चिपसेट देखने को मिलेगा जो बहुत ही अच्छा चिपसेट है। ऐसे ओवरऑल ना इस फ़ोन के अंदर काफ़ी अच्छा हम लोगों को परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। प्लस यार यहाँ पे हम लोगों को 5G मिल रहा है इस फ़ोन के अंदर, जो और भी बहुत ही अच्छा फीचर्स इस फ़ोन के अंदर। मतलब इस फ़ोन के लिए बहुत सारे यूजर्स वेट कर रहे हैं। प्लस अगर आप लोग गेमिंग करते हो तो इस फ़ोन के अंदर आप लोग बहुत ही अच्छे से गेमिंग कर सकते हो as compare to the Redmi Note 10 Pro India variant. अभी यहाँ पे ना ये लॉन्च हुआ है चाइना के अंदर, पर इंडिया के अंदर भी बहुत ही जल्दी देखने को मिलेगा। डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे ना Redmi Note 10 Pro 5G ना इंडिया के अंदर आने वाला है 120 Hz refresh rate display के साथ। मतलब यहाँ पे डिस्प्ले काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा, पर यहाँ पे OLED panel नहीं मिलेगा क्योंकि यहाँ पे IPS LCD panel ही देखने को मिलेगा। 6.6 इंच के साथ आने वाला डिस्प्ले साइज़ काफ़ी अच्छा होने वाला है। फुल HD+ का रेजोल्यूशन मिलेगा। प्लस यहाँ पे साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलने वाला है और एक सिंगल पंच होल जो सेंट्रल पंच होल होने वाला है, और पंच होल बहुत ही छोटा दिया जा रहा है इस फ़ोन के डिस्प्ले में। ऐसे डिस्प्ले ओवरऑल यार काफ़ी अच्छा होने वाला है Redmi Note 10 Pro 5G का, जो इंडिया के अंदर अभी रिसेंट में लॉन्च होने वाला है। और भी बहुत सारे न्यू इस फ़ोन के अंदर फीचर्स दिए जा रहे हैं, जैसे कि इस फ़ोन के अंदर ना हम लोगों को JBL का स्पीकर देखने को मिलेगा, जो बहुत ही अच्छा फीचर है इस फ़ोन का। कैमरे के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे ना इस फ़ोन के अंदर एक new triple rear camera setup देखने को मिलेगा, पर यहाँ पे 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा मिलने वाला है। पर यहाँ पे अपग्रेड करके 108 मेगापिक्सल का कैमरा मिलना चाहिए था सैमसंग का HM2 sensor, पर यहाँ पे सोनी का MX sensor देखने को मिल रहा है 64 मेगापिक्सल का। प्लस यहाँ पे सेकेंड सेंसर ना 8 megapixel ultra wide angle lens देखने को मिलेगा, प्लस 2 मेगापिक्सल लास्ट सेंसर मिलने वाला है जो डेप्थ सेंसिंग या फिर माइक्रो सेंसर होगा। पर यहाँ पे नो डाउट यार काफ़ी अच्छा कैमरा दिया जा रहा है इस फ़ोन के अंदर। ऐसे ओवरऑल यार कैमरा सेटअप काफ़ी अच्छा देखने में लग रहा। और फ्रंट सेल्फी कैमरे के बारे में बात करते हैं तो फ्रंट में हम लोगों को 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलेगा। बैटरी एंड चार्जिंग के बारे में बात करते हैं। अभी यहाँ पे ना इस फ़ोन के बैटरी में यार बहुत ही इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहा, क्योंकि 5000 mAh का बैटरी मिलेगा इस फ़ोन के अंदर। प्लस चार्जिंग के लिए ना 67 वाट का फास्ट चार्जिंग मिलेगा, जो बहुत ही अमेजिंग होने वाला है यार। ये स्मार्टफोन बहुत ही क्विकली चार्ज होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे 67 वाट का फास्ट चार्जिंग देखने को मिलेगा, जो बहुत ही अमेजिंग होने वाला है। प्लस यहाँ पे बैटरी बैकअप भी बहुत ही अच्छा देखने को मिलेगा। Pricing and India release date के बारे में बात करते हैं तो ये स्मार्टफोन अभी रिसेंट में ना काफ़ी अच्छे प्राइस पॉइंट पे आने वाला है। मतलब यहाँ पे कंफर्म है कि ये स्मार्टफोन ना 15 से 20 हज़ार रुपये तक के प्राइस पॉइंट पे आएगा, मतलब 15,000 से 20,000 रुपीज़ तक के प्राइस पॉइंट पे। और यहाँ पे हम लोगों को साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर मिला है जो बहुत ही फास्ट है रियली। और यहाँ पे प्राइसिंग यार बेस्ट है इस फ़ोन का, क्योंकि आप लोगों को कम प्राइसिंग में बहुत सारे न्यू फीचर्स देखने को मिलेगा इस फ़ोन के अंदर। और अगर हम लोग रिलीज़ डेट के बारे में बात करते हैं तो ये स्मार्टफोन ना आने वाले एक महीने, मतलब आप लोगों को जून के मिड या फिर एंड तक ऑफिशियली देखने को मिलने वाला है, क्योंकि यहाँ पे ये स्मार्टफोन रिसेंट में ही चाइना के अंदर लॉन्च हुआ, तो अब कंफर्म है कि इंडिया के अंदर भी बहुत ही जल्दी देखने को मिलेगा, क्योंकि ये एक 5G model है। तो that's it for in this video. अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को like, share, subscribe and channel पर नए हो तो यार कर लो सब्सक्राइब और प्रेस कर दो बेल नोटिफिकेशन आइकन को। कमेंट करके अपना ओपिनियन बता सकते हो। मैं मिलता हूँ मेरे नेक्स्ट वीडियो में।